हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। सामान्य विज्ञान के जो है 25% जो है इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर पहला सेट वन नहीं देखें तो जा कर के चैनल पे विजिट करके देख लीजिएगा। सामान्य विज्ञान के 25 क्वेश्चन जो है करा दिया गया है। चलिए आइए शुरू करते हैं बिना समय व्यर्थ किए हुए। तो यहाँ पर देख सकते हैं एल्यूमिनियम का अयस्क है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बॉक्साइट जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन कहा गया है, बल द्वारा किसी वस्तु पर किया गया कार्य निर्भर करता है। तो ये जो है किस पर निर्भर करता है? तो इसका राइट आंसर आप लोग जानते भी होंगे, टेंथ में पढ़े होंगे तो। तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बल के परिमाण पर निर्भर करता है। तो देखिए जो आईटीआई में क्वेश्चन जो आते हैं तो डेढ़ सौ क्वेश्चन टोटल रहता है और डेढ़ सौ में से जो है डिवाइड किया जाता है, पचास आपके क्वेश्चन रहेंगे जीके का, उसके बाद जो है पचास क्वेश्चन रहेंगे आपको सामान्य विज्ञान का और पचास जो है मैथ का क्वेश्चन रहने वाला है। तो आप लोग जो है अच्छे से तैयारी कीजिएगा। मैथ जो है टेंथ लेवल का आता है, ठीक है, तो आप लोग जो है अच्छे से प्रिपरेशन करके जाइएगा तो आराम से अच्छा रैंक ला सकते हैं। तो इस चीज़ को जो है ध्यान में रखते हुए आप लोग स्टडी अच्छे से कीजिए, क्योंकि अच्छा रैंक लाएंगे तभी जा कर के जो है बढ़िया ट्रेड मिल पाएगा। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा आप सभी। उसके बाद चलिए यहाँ पर शक्ति का एसआई मात्रक, तो एसआई मात्रक से रिलेटेड एक क्वेश्चन निश्चित रूप से आएगा, तो आप लोग जो है ध्यान रखेंगे। तो ट्वेंटी इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी एट का, तो ट्वेंटी एट का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, ठीक है, वाट होता है इसका शक्ति का एसआई मात्रक। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। किसी पिंड की स्थितिज ऊर्जा निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका, किस पर निर्भर करती है, तो चलिए देख लेते हैं। उसके द्रव्यमान तथा पृथ्वी से उसकी ऊंचाई दोनों पर जो है निर्भर करता है। सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी अयस्क में लौह धातु की जो है अधिकतम मात्रा पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो थर्टी का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, ठीक है, हेमाटाइट जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। हियाकुटेक क्या है, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ छियानवे में दिखाई पड़ने वाली एक जो है धूमकेतु था, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं।
पहाड़ कहलाने के लिए भूखंड की औसत न्यूनतम जो है ऊंचाई कितना होना चाहिए? तो जो हम पहाड़ कहते हैं किसी चीज़ को तो उसका जो ऊंचाई कितना होता है, जो उसका पहाड़ नाम दिया जाता है, तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 900 मीटर से अधिक ऊंचाई रहेगा तब उसे हम लोग जो है पहाड़ नाम देते हैं। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा, तो आप लोग जानते भी होंगे और सेल्सियस में और फ़ारेनहाइट में जो है मापा जाता है तापमान मानव शरीर का। तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर पूछा गया सेल्सियस स्केल पर, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है, छत्तीस पॉइंट नाइन डिग्री मापा जाता है। आप लोग जो है जैसे थर्मामीटर में देखते होंगे तो उसमें फ़ारेनहाइट में बताता है। ठीक है, तो इस चीज़ को जो है ध्यान में रखिएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सौर्य मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो 2017 में जो है पूछा गया था, एक जो है लाल ग्रह के बारे में भी पूछा गया था। तो चलिए इसमें देख लेते हैं सौर्य मंडल का जो सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है, बृहस्पति जो है सबसे बड़ा ग्रह है। ओके, और लाल ग्रह पूछा जाए तो यहाँ पर जो है आपका मंगल हो जाएगा। 2017 में भी जो है क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है वह है, तो सबसे अधिक है वह कौन सा मात्रा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप सभी जानते भी होंगे। तो चलिए नहीं जानते हैं तो देख लीजिए, इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा डी, नाइट्रोजन जो है हवा में अभी सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। उसके बाद चलिए, स्त्रियों की तुलना में अधिक पुरुष जो है वर्णांधता से पीड़ित हो सकते हैं क्योंकि, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। ठीक है, उनमें केवल एक एक्स क्रोमोसोम होता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। ठंड के दिनों में जो है लोहे के गुटके और लकड़ी के जो है गुटके को प्रातः काल में छुए तो लोहे का गुटका ठंडा लगता है, क्यों? तो ये जो है किस कारण लगता है ठंडा, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका बी। ठीक है, लकड़ी की तुलना में लोहा ऊष्मा का अच्छा चालक होता है, इसलिए जो है ठंड लगता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। किसी परमाणु नाभिक का जो है आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें क्या होता है, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका बी। ठीक है, प्रोटॉनों की संख्या वही होती है, परंतु न्यूट्रॉन की संख्या जो है भिन्न होती है। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, मच्छर भगाने वाली दवाओं में जो है सक्रिय रसायन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हम पहले भी करा चुके हैं क्वेश्चन, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा एलेथ्रिन राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारी जल वह जल होता है, तो भारी जल कौन सा जल होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, ठीक है, जिसमें हाइड्रोजन का स्थान उसका आइसोटॉप ले लेता है, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। परमाणु नाभिक के अवयव हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 41 का जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, प्रोटीन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। 20 वर्ष की आयु पर मानव शरीर में हड्डियों की संख्या होती है लगभग, तो कितना होता है? 20 वर्ष जब पूर जाता है व्यक्ति का तो कितना हड्डी होता है? तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा 200 के आसपास जो है रहता है, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। एक पिंड फाइव एन के बल की क्रिया के अंतर्गत एक सीधी रेखा में 10 एम की दूरी तय तय चलता है। यदि उस इनमें जो है किया गया कार्य 25 जूल हो तो बल की दिशा और पिंड की गति की दिशा के बीच का कोण है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, 60 डिग्री जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 100 वाट की बिजली का बल्ब यदि जो है 10 घंटे जल दें तो बिजली का खर्च होगा, तो कितना खर्च होगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 1 इकाई जो है खर्च होगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। यदि किसी ऐनक के लेंस की पावर जो है प्लस पॉइंट टू डायोप्टर हो तो इसके फोकस की दूरी होगी, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, 50 सेमी दूरी होगी। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? तो इसमें जो है कंप्यूटर की भाषा नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, फास्ट जो है कंप्यूटर की भाषा नहीं है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नांकित पदार्थों में कौन केवल एक ही तत्व है से बने हैं? तो इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, हीरा। उसके बाद चलिए अड़तालीस नंबर, विज्ञान दिवस मनाया जाता है। तो दिवस से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो विज्ञान दिवस जो है 28 फरवरी को जो है मनाया जाता है, ठीक है। विज्ञान दिवस जो है 28 फरवरी को मनाया जाता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं next question. National aeronautic and space administration स्थित है, तो ये जो है कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है स्थित है। उसके बाद चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इस वीडियो का। पाथ फाइंडर जो है उतरा था, तो कहाँ उतरा था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा मंगल ग्रह पर जो है उतरा था। तो आज आपने देखा 25 क्वेश्चन, ये पहले भी हम करा चुके थे, फिर से जो है एक सीरीज के अनुसार करा दिए हैं साइंस का क्वेश्चन। अगर पहला सीरीज अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देख लीजिएगा, और ये सीरीज जो है दूसरा है, ठीक है। तो आगे भी प्रोवाइड करा देंगे। तो चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप सभी सवालों को ध्यान में रखेंगे, याद रखेंगे और आराम से क्वेश्चन बना करके आएंगे जब एंट्रेंस एग्जाम आप सभी देंगे। अभी तक अगर फॉर्म फिलअप नहीं किए होंगे तो ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि अब लास्ट डेट जो है ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, ठीक है। 5 तारीख तक अभी डेट जो है है। तो चलिए वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.